नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। पीएम मोदी की ओर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बड़े समाजवादी नेता बताने के बाद नेता प्रतिपक्ष समेत तमाम विपक्ष उन्हें समाजवादी नेता मानने से इनकार कर रहे हैं। हमारे साथ jdu सांसद सुनील कुमार पिंटू जी हैं। सर, प्रधानमंत्री की ओर से जिस तरीके से नीतीश कुमार को बड़ा समाजवादी नेता बताया गया, लेकिन नेता प्रतिपक्ष तो कह रहे हैं कि वो आरएसएस का चोला पहने हुए समाजवादी नेता हैं।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि नेता प्रतिपक्ष में बचपना बहुत है।
जी।
अब उनको ये नहीं समझ में आ रहा है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस समाजवाद के बारे में बात की, माननीय लोहिया जी का नाम, माननीय जॉर्ज फर्नांडिस जी का नाम और नीतीश माननीय मुख्यमंत्री जी का नाम लिया, तो क्या लोहिया जी आरएसएस के आदमी थे क्या?
जी। जी।
क्या जॉर्ज फर्नांडिस जी आरएसएस के आदमी थे क्या?
जी।
यही उनकी जानकारी की अभाव है। लोहिया जी इस देश के सबसे बड़े समाजवादी नेता थे, उनका एक आदर्श है, उनको लोग आदर्श मानते हैं।
जी।
खुद लालू जी लोहिया जी को समाजवाद के नेता का आदर्श मानते हैं। तो पहले अपने पिताजी से पूछ ले कि माननीय लालू जी से कि लोहिया जी कब आरएसएस में थे।
जी।
दूसरी बात, माननीय प्रधानमंत्री जी ने मुख्यमंत्री के समाजवाद का इसलिए तारीफ की कि माननीय मुख्यमंत्री जी इतने साल मुख्यमंत्री रहने के बाद भी उनके परिवार का, उनके घर का एक सदस्य भी किसी भी पद पर जाने के लिए ललायत नहीं है।
जी।
और सबसे बड़ी बात तो समाजवाद की बात करने वाला वो आदमी कर रहा है कि जिसके खुद घर में परिवारवाद से बाहर आज तक तो राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होना था, वहां भी तो कम से कम समाजवाद लाते।
जी।
बनना था बड़े बेटे को तो बन रहे हैं छोटे बेटे, जिसके कारण कल बड़ा बेटा मंच से उठ के चला गया।
जी।
अरे समाजवाद तो पहले आप अपने परिवारवाद के घर में लाइए कि घर में बड़ा बेटा को रहते हुए छोटा बेटा बन रहा है, राष्ट्रीय अध्यक्ष बन रहा है, मुख्यमंत्री का दावेदार और अभी नेता प्रतिपक्ष है।
जी।
बड़े बेटे को तो हंसिए पर उन लोगों ने डाल रखा है। कम से कम मेरी तो विचार होगा, आग्रह होगा हम नेता प्रतिपक्ष और लालू जी से कि तेज प्रताप जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनावे और मुख्यमंत्री का दावेदारी चाहे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी को रखे, ताकि परिवार में भी समाजवाद हो सके, परिवारवाद उनका अच्छे से चल सके।
जी। आप कह रहे हैं सर कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के परिवार से कोई भी राजनीति में नहीं है, लेकिन RJD के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी तो कह रहे हैं उनके परिवार में है कौन जो राजनीति में आएगा।
क्यों? माननीय मुख्यमंत्री जी का लड़का है प्रशांत जी, उनके पुत्र हैं।
जी।
और शिवानंद तिवारी जी इतने बुजुर्ग हैं, इतने सीनियर हैं, उनको ये बात नहीं कहना चाहिए।
जी।
लालू जी के चारा घोटाला के मेन केस करता है शिवानंद तिवारी जी, उन्होंने ही केस किया था।
जी।
और अपने बेटे को एमएलए बनाने के लिए RJD में चले गए, खुद राज्यसभा जाने के लिए चले गए। अब परिवारवाद के लिए तो लालू जी पर केस किया हुआ जाके उनके दरवाजे पर बैठ गए और वो ही बात बोल रहे हैं। कम से कम माननीय शिवानंद तिवारी जी बहुत सीनियर आदमी है, मैं उनका बहुत इज्जत करता हूँ, कम से कम इस सब चीज़ पर बोलने से थोड़ा परहेज रखनी चाहिए।
एक आखिरी सवाल है कि कल RJD के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव कराने का ऐलान कर दिया गया है। कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादव को कमान सौंपी जा सकती है। तेज, अगर Tejpratap Yadav इसके लिए नहीं मानते तो क्या JDU आगे इसके लिए आमंत्रित करेंगे उनको?
नहीं नहीं नहीं, JDU में क्यों, JDU तो के दरवाजे हमेशा खुले हुए हैं, परंतु पहले तभी पहले वो अपने ही घर में दोनों भाई फड़ियाल है, उसके बाद अगर कोई व्यक्ति आना चाहता है तो उसका स्वागत है। परंतु अभी तो सबसे बड़ी बात तो मैंने अभी कहा कि परिवारवाद में भी समाजवाद नहीं हो सका कि कल तेजस्वी जी को अध्यक्ष घोषणा होना था, जिसके कारण तेज प्रताप जी जब नाराज हुए तो ये मामला एक के बार फरवरी से चला गया अक्टूबर। अब इतना समय तक इस मामले को मनाया जा रहा है। बतलाइए, राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव फरवरी से अक्टूबर, मतलब आठ महीने के बाद अब होगा। तो यही तो बड़ी परिवारवाद है। और जो परिवारवाद वाले हैं वो समाजवाद की बात करते हैं तो पहले अपने घर में समाजवाद लाए।
ये JDU सांसद सुनील कुमार पिंटू, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।